इस लेक्चर वीडियो में हम नई यूनिट स्टार्ट करेंगे यूनिट फाइब फर्स्ट यर और्गैनिक केमिस्ट्री की यूनिट फाइब है एलकिल हैलाइड एलकिल हैलाइड वा एरिल हैलाइड एलकिल हैलाइड वा एरिल हैलाइड तो एलकिल हैलाइड वा एरिल हैलाइड क्या होते हैं अगर एक सीधी कारवन चेन के साथ आख मतलब हैलो जुढे हो तो वा एलकिल हैलाइड और rib, किसी Saiklo dad do करे है कि कैसा हो ऐ valeur जिए एरिल समूंग सबसे पहले करेंगे हम एलकिल हलाइडों का वर्गी करण, अब एलकिल हलाइडों का वर्गी करण, जो कार्वन एटम होता है, कार्वन परमारू से जुड़े हेलूजन की प्रकृति के आदर पर करते हैं, कैसे अगर कार्वन, अगर कार्वन वन डिग्री प्रकार का है, दूसरी कंदिशन अगर कार्वन टू डिग्री, अगर कार्वन ट्री डिग्री, तो वन डिग्री को, तो वन डिग्री कार्वन से अगर हलाइड जुड़ा हुआ है या फिर हैलोजन जुड़ा हुआ तो उसे ब एक्स जुड़ाय तो मैथिल एलकिल हलाइड इस तरह से एलकिल हलाइडों का वर्गी करन कार्बन पर्माउड की प्रिकृति के आदार पर किया गया है जैसे अगर हम प्रात्मे केलकिल हलाइड देखें तो प्रात्मे केलकिल हलाइड का उदारण CH3 CS2X इसमें हेलोजन उस कार्बन से जुड़ा हुआ है जो अन्य एक कार्बन से जुड़ाय है तो यह हो गया 1 डिग्री इसी तरह 2 डिग्री का एक्जाम्पल होगा CH2X 3 डिग्री 3 डिग्री का हो जाएगा CH3 CH3 उपर भी CH3 और यहाँ पर X तो X जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो अन्य तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है 3 डिग्री हो गया इसके बाद मैथिल हलाइड में केबल CH3X तो यह अलकिल हलाइड का वरगी करण हो गया इसके बाद है अलकिल हलाइड बनाने के विजिया सिंथेशिस सिंथेशिस मेथर्ड ओफ एलकिल हलाइड Synthesis Method of Alkyl Hyalide में First method है Alkyano से By Alkyane Alkyano से अब Alkyano से हमें Alkyl hyalide प्राप्त करना होता है तो हमें Alkyane की अभिकिरिया हमें Alkyl hyalide प्राप्त करना है तो Alkyane भी चाहिए और Halogen भी चाहिए तो हम क्या करेंगे CH4 Alkyane की अभिकिरिया हेलूजन से सूदे के प्रकाश की उपस्तिती में या फिर परावेग्मी विक्रणों की उपस्तिती में करवाते हैं तो एक HCl के साथ HCl निकल जाएगा और एक Cl इस CH, एक है इसमें CS3 बचा तो CS3 के साथ तो यह क्या बन गया, एक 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 हैलाइड प्रिपेर हो गया इसकी यह सर्फ साधारण एक iAlcane की बात किया, जैसे कि मेथिन, अगर हम CH3 CH, CH3 CH, अगर इस IAlcane की वात करें, तो एक कौन सी डियरी है? ये तो डियरी इसमें ये तो डियरी law और ये वन डियरी कार्बन हैं तो वहम इंसे अलकेल हलाइट बनाने की कोशिश करेंगे, तो हम हमें हköوبाजिणी करन करना है. एक बार हम आपए क्या आप हम सीयल टू से करवा लेते हैं एक बार हम एलवजन अलोले chem o dog a day सकते हैं कि अपिकरीय अधिक आप हम अच्य यहां सब्छ फिर्टो से प्रतिस थात हो तो हम परह्ली कंडिशन में एक बार है से प्छित आप Chung और इन थी पी तो सबसे पहले हमने जब Cl2 से Cl2 क्लोरी नी करण ब्रोमी नी करण करवाया है तो हम पहले अगर इस carbon इस hydrogen का प्रतिस्थापन करते हैं मतलब 1 degree carbon से hydrogen या फिर 1 degree hydrogen प्रतिस्थापन हुआ है तो पहले हमने CH3 CH CH3 और यहां पर CH2 X रख दिया प्लस CH3 C यहां पर CL X के चले CL रखना है यहां CL यहां CH3 और यहां पर भी CH3 तो यह कौन सा degree L के लेलाइड है 1 degree क्योंकि CL उस carbon से चुड़ा हुआ है जो अन्य एक carbon से चुड़ा हुआ है जबकि यह कौन सा है 3 degree अगर हम इसकी बात करें तो इसमें CH3 CH CH3 CH2 और यह बी आर और इसमें CH3C BR CS3 CS2 तो इसमें 1 degree और 3 degree यह एलकिल हलाइड यह एलकिल ब्रोमाइड और इसमें एलकिल क्लोराइड बनते हैं तो यह एलकिनों से प्लोरीनी करन करके एलकिनों का प्लोरीनी करन करके हम एलकिल हलाइड बंडिग्री त्रिवी को आसानी से पाप्त कर सकते हैं अब यह एलकिन से थी इसके बाद नेक्स से एलकेल एलाइट बनाएंगे तो CH2, CH2 यह एलकीन होगे, एक और एलकीन लेके देख लेते हैं CH3, CH double bond CH2, हमने HCl की रियक्शन कराई, यहां पर भी HCl की रियक्शन, जब एलकीनों की रियक्शन है, हैलोजन हमलों से ही करते हैं, तो एलकेल हलाइट बनते हैं, इसमें क्या होगा, पाइब और टूटेगा, तो सिगमा बनेंगे, एक से H, एक से CL जुट जाएगा, तो CH2, तो हम इसे एक थ्रीक कर देते हैं, और इसको CH2, CL, इसमें क्या होगा, CH3, CH, CL, CS3, इसके बाद नेक्स्ट, एलकॉल से थर्ड, अब एलकॉल से, निम्न प्रकार की रियक्शन की द्वारा, जैसे, फर्स्ट है, एलकॉल पर HX की रियक्शन द्वारा, तो जब हम एलकॉल की रियक्शन, रो एच दिया, HX से करवाते हैं, तो यहाँ से, H, और यहाँ से, O, H, H2 निकल गया, और RX के साथ दोड़ गया, RX प्लस H2O, यह हो गई, फर्स्ट, एलकॉल, एलकॉल से हम, कुछ अभिक्रिया हैं, जैसे, इसके बाद है, है, F, पहला है, फास्ट, फ्लस, हैलाइट के अभिक्रिया है, पहली है, हाइड्रोजन, हैलाइट की अभिक्रिया, के द्वारा भी, सेकिर्द, एलकॉहल पर, P, सबसे फ़हले हम, पी, एक्स, थ्री पी, एक्स, ट्री के एक्षन करवाएंगे, और फास्फोरस हेलाइड में दूसरा है PX5, एक बार PX3 और एक बार PX5, X की जगए CL भी हो सकता है, तो X मतलब हेलोजन, तो यहां पर अगर हमने PX3 से अभी किरा करवाई, तो एलकोहल के हमें तीन अडू लेने होंगी, तो एलकोहल के तीन अडू लेने होंगी, प्लस PXX, तो यहां से H3PO3 निकल जाएगा, तो H3PO3, तो कौन साथ निकलेगा, यहां से इसका ये वाला भाव, और यहां से इसका P ये वाला भाव, जब ये निकलेगा, क्या निकलाएगे, H3PO3, S3PO3 निकल गया, और R के साथ H, R के साथ H, R के साथ H, Sorry, X, H नहीं X, R के साथ X, R के साथ X, तो क्या अब निकला, 3, R, X, ये तो है, First P, X3 के साथ रेक्शन, इसके बाद Next, P, X5 के साथ रेक्शन करवाएगे तो, तो R, O, H, तो इस कंडिशन में, एल्कॉल का के वाल एक अनू में एक लेना है, तो P, तो 1, 2, 3, 4, 5, सब भी जगे X जोड दिया, अब इसमें से क्या होगा, यहां से, एक मट, हम इसे इस तरह से आप रख सकते हैं, एक मट का रियक्शन, तो इसमें सादू को असा निकलेगा, मट की, मट की के समार, यहां पर एक मट का बना, यह वाला में नकल गया, तो क्या होगा, R के साथ X, प्लस H के साथ X, और यह P O X 3, तो एलकल एड़ा हेलाइड इसमें भी बन गया हमारा, तो एलकॉल से हम H X की रियक्शन द्वारा, P X 3 की रियक्शन द्वारा, P X 5 की रियक्शन द्वारा, एलकल हेलाइड प्राप्त कर सकते हैं, के साथ हमें इसके बाद हमने एलकॉल पर थायोनिलख्योईट की रियक्शन द्वारा, एक डार्जन प्रक्रम बढ़ाता थायोनिल्ख्योईट के रियक्शन द्वारा उसे भी दिखते हैं, एलकॉल पर S O C L 2 की रियक्शन द्वारा, जब हम R, O, H की अविक्रिया, S, O, C, L, 2 के साथ, हमें S, O, C, L, 2 के साथ अविक्रिया करवानी है, किसकी प्रेजन्स में, पिरिडीन की प्रेजन्स में करवाएंगे, जब हम यह रियक्शन करवाएंगे, तो यहां से S, O, 2 निकलेगा, R, C, L के साथ, R, C, L बन गया, S, O, 2, और H, C, L, और यह इनकी यह गैसी स्टेट में होंगे, इस विदी जो आद द्वारा जो एलकल हलाइड प्राप्त होते हैं, वो बहुत शुद अवस्था में प्राप्त होते हैं, क्यूंकि यह दोनों गैस अवस्था में होते हैं और जल्दी से पात्रमे से उठ जाते हैं, यह हो गई, एलकॉल के साथ अभी किया, तो एलकॉल से सबसे पहले, HX के साथ अभी किया, फिर PX3, PX5, और next, SOCL2 के द्वारा, RCL अर्थत, एलकल हलाइड प्राप्त कर लिए गए, इसके बाद next है, इसके बाद next है, कार बॉ दिकर, हुंस दिकर विधी द्वारा, कार्वोक्स लिक अमलों से, अब हम क्या करेंगे, कार्वोक्स लिक, C2H5, CW, कार्वोक्स लिक अमलों का, सिल्वर सॉल्ट लेंगे, कार्वोक्स लिक अमलों का, सिल्वर लवर लेंगे, जब हम कार्वोक्स लिक अमलों के, सिल्वर ल प्लोरीन या ब्रोमीन के साथ करवाएं, तो हमने यहां पर ब्रोमीन विलियन होगा, CCl4 विलियन में, अब इन दौनों की जब अभी क्रिया करवाएंगे, तो एक AG, एक BR को लेके, एक AG BR निकल दिया, यह उपूद पार निकल जया, इसके बाद एक BR बचा है, यहां से CO2 निक लाएं, CO2, अब क्या बचा, C2H5, BR, तो C2H5 और यह BR, तो जब ने कार्वोक्स लेकर, अमलों की सिल्वर लवन की अभी क्रिया, का CCL4 विलियन में, ब्रोमीन के साथ करवाई, तो, कि बाद मेक्स्ट है, हेलोजन, विनिमे, कि दएक्शन द्वारा, हमें इसमें क्या करना होगा, एक प्रकार की Alkyl Helog ad, वो दूर्से प्रकार की Alkyl Helog lokend, वोइसके द्वारा हम चर्चेह कर सकते हैं, जैसे, अगर हम पंपी, इल्किल हलाइड है, हमें उसी insulin है, हमें अsyु, experировать mean, गल है, तो Cl plus NaI अब क्या होगा? यहां से Na और यहां से Cl चला जाएगा तो और C-Ci के साथ जो जाएगा क्या होगा है? NaCl तो हमें alkyl chloride से अब यहां पर क्या बन गया? इसी तरह अगर C2H5 आई है और हमने उसकी reaction AGI के साथ कराई तो AGFK के साथ दबाई तो I और AG, तो AGI, CH2, CH5F, तो हमें सिर्फ एक एक हैलोजन को दूसरे हैलोजन से बिन मैं करवाना है, यह फिर इंडर्चेंज करना है, इसके बाद यहां पे इसके बाद है एलकेल हेलाइट की नाविक इसने ही अभी किरिया की किरिया ये नेक्स टॉपिक अगर हम नाविक इसने ही अभी किरिया की किरिया विदी के बात करें तो नाविक इसने ही अभी किरिया की किरिया भी भी दो प्रकाति होती है फर्स्ट होती है SN1 and second RTA SN2, एकल अडूक ना भी करसे नहीं किट अबी करिया और इसमें कहीता है और इसमें वेग निर्धारक पत में दो अडूक भाग लेता हैं। इसलिए से एकल अड़ुक और इसे दो अड़ुक किरियाविधी कहते हैं तो हम एसन वन देखे एसन वन यह में साथ दो स्टेप में कम्प्रीट होती है टू स्टेप में होती है और बेग निर्धारक पद में एक अड़ु भाग लेता है प्लस अड़ुक और बेग और यह उनली यह स्टेप में क्या में क्या होगा कर्वो केटाइन का रहता है जैसे यह आलक्यलेलाइड है हमें आदिक एलक्रियाए पनी है तो जब हो एलकेल हलाइड की का फ़से स्टेप होगा उसमें क्या होगा बॉंड टूटेगा बॉंड की एलेक्टर क्योंकि इसकी एलेक्ट्रो नेगडिक्टी जाता होती है इस पर माइनस और इस पर प्लस तो क्या हो जाएगा ची प्लस और यहां गया एक्स माइनस यह स्टेप श्लो होता है और स्लो जो स्टेप होता है उसी को बेगनीर तहारक पद बेलोसिटी डिटर्मिनेटिक स्टेप कहते हैं और इसी पद में कितने अडू भाग ले रहे हैं शेफ एक एल के रहे याडू इस लिए से कहते हैं SN1 इसके बाद step second में क्योंकि ना भी किसनी अभी क्रिया है तो अब हमें ना भी किसनी का योग करवाना है ना भी किसनी मतलब जो खुद पे तो जिन जो पॉजिटिव लविंग होते हैं मतलब खुद पे तो उन पे पॉजिटिव नेगटिव चार्ज होता है जैसे कि NU- अब यह दोनों रियक्शन करेंगे तो यह हो गई ना भी किसनी अभी कि दिया या फिर ना भी किसनी प्रितिस्थापन अभी किसमें हेलोजन ग्रुप का प्रितिस्थापन किसी ना भी किसनी में कर दिया है यह तो होगी SN1 reaction SN1 mechanism इसकी बाद पहले हम SN1 को यह खत नेक्स्ट है एनर्जी डाइग्राम एनर्जी डाइग्राम और SN1 reaction इसका एनर्जी डाइग्राम देखेंगे SN1 reaction के एनर्जी डाइग्राम में SN1 reaction की रियक्शन हम न्यूकल फायल से करवा रहे है तो सबसे पहले जो यह दोनों आपस में रियक्शन कर रहे होंगे तो पहले एक संक्रम नवस्था को पार करेंगे पहली संक्रम नवस्था इस संक्रम नवस्था को पार करते ही कार्वो केटाइग्राम हो जाएगा इसके बार इस कार्वो केटाइन को फिर दूसरी टांजिसेन स्टेट को पार करना पड़े हैं और फिर लास्ट में X, X- यहां से अलग हो चुका है, लास्ट में NU जोड़ जाएगा और यह जो NU, नुकलिफाइल होता है, कार्वो केटाइन पर दोनों तरफ से आग्रमर कर ज कृइब वह जो जबता है, तो S and one reaction में नुकलिफाइल दो स्टेप में अटव करता है और दोनों step में फर्स स्टेप में पहलेकावो केटेटा, बनतया और Elena last में agricoleoph take a जोड़ जोकर जोड़ते हैं, इसके बार S and one reactions में ही next topic है, एविदेंस इन फेवर और एसनवन मेकनिजम एसनवन किरियाविदी के पक्ष में प्रमाद एविदेंस इसका फर्स्ट एविदेंस है गतिज गतिज प्रमाद काइनेटिक एविदेंस काइनेटिक एविदेंस इसमें क्या होता है इस अभी के लिए के जो गतिकी है काइनेटिक लिए जब वो सड़ी की जाती है तो इसके लिए एक समीकरन प्राप्त होता है equation वेग समीकरण जिसे बोलते हैं वेग समीकरण इसका वेग समीकरण होता है R X इसका वेग समीकरण क्या प्राप्त होता है वेग समीकरण वरावर K मतलब जो वेग समीकरण है अभिकिरिया वेग है वो केबल A की अनूपर निर्भर करता है अधात अभिकरिया वेग केबल एलकेल हलाइड की सक्रे सांधता पर निर्वर करती है इस अर्था तो एक अणुकी ही आवशक्ता होती है वेग समीकरन को निर्थायत करने के लिए इसलिए इसे एकल अणुकिया SL1 नहा जाता है यह हो गया फस्ट एविडियर्स इसके बाद है सेकंड त्रविमिया प्रमाडीय theatrical nurse प्रमाड स्टीरीयू केमिकल एविडैन्स स्टीरीयो केमिकल एविडैन्स इस में बताते हैं की उत्पाद kya बनता है उत्पाद रेशिय में कमिश्न बनता क्यों है तो इसमें बताते हैं कि जो SN1 reaction होती है उसमें फर्स्ट स्टेप में उसमें क्या बनता है? कार्बो केटाइन बनता है और उस कार्बो केटाइन की structure होती है सम्तलिय त्रकॉलिय planar, triangular कार्वो केटाइंग की अक्रिती समतलिय त्रकौनी होती है और यह अक्रिती इस्पकार होती है कि दौनों ओर से जैसे यह होगे समतलिय त्रकौनी यह कार्वो केटाइंग इस तर पॉजिटिव चार्ज तो इस ओर से भी न्यूकलोफाइल अटेक कर सकता है और इस और शीमीक मिस्चर और इस रेकिमITT मिस्चर के बारे में इसकी structure बताती है और यह structure कुसे में पढ़ते हैं तो भी मिये प्रमार में इसके बाद next evidence है पुनर विन्यास नेक्स्ट पुनर विन्यास में बताते हैं कि इस SN1 अभीक्रिया में step 1 में कार्वो केटाइन बनता है केटाइन कार्वो केटाइन कार्वो केटाइन बनता है अगर SN1 अभीक्रिया में कार्वो केटाइन बनता है तो वह rearrangement द्वारा पुनर विन्यास द्वारा अपने structure को और जादे stable बनाता है और stable product देता है कैसे अगर देखें CH3C ये है नियो पेंटल ब्रॉमाइड नियो पेंटल ब्रॉमाइड की अभीक्रिया एथनोल से कराएंगे अब हम एथनोल से कराएंगे तो एथनोल में OC2H5 न्यूक्लिफायल की तरह काम करेगा और इस पर अटेक करेगा तो न्यूक्लिफायल बनने से पहले इसमें कार्वो केटाइन बनाना है कार्वो केटाइन बनाएंगे कैसे ये bond हेलोजन निकलेगा कार्वो केटाइन हमेशा पनर विन्यासित उत्पाद बनाता है और स्टेवल उत्पाद बनता है अगर carvocatum तो इसके साथ प्लिया, पॉजिट इसके साथ जो जाए CH3, C, यहां पर CH3, इस पर आगे है positive charge, CH2 and यह CH3, अब हम अगर देखने हैं तो यह कौन सा degree है, 1, 2, 3, कौन सा degree है, 3 degree carbocation है, 1 degree की तुलना में 3 degree carbocation stable होता है, इसलिए इससे जो product बनेगा वो stable, नहीं होगा, last product नहीं होगा, इसके दवार जो product बनेगा वो stable हो, तो हमने C2H5 की OH की reaction कराई, H+, निकल गया, तो OC2H5 minus, ना भी कस नहीं की तरह कारे करेगा, और इस position पर आके, जोड़ जाएगा, तो इसके evidences, तीन evidences थे, इसी तरह में SN2 पढ़ने हो, तो SN2 के भी, तीन evidences पढ़ने हो, इसके बाद next SN2 reaction, जोसे हम last lecture वीडियो में पढ़ेगे, SN2 reaction,